ग्लोबल वामिक प्रित्वी निश्चय ही गर्मतर हो रही है पिछले दशक में सरवाधिक गर्म वर्ष घटित हुए हैं तथा अधिक्तम वैज्ञानिक या विश्वास करते हैं कि आने वाले वर्ष अधिकाधिक गर्म होने वाले हैं अनेक जलवायू विज्ञानी कहते हैं कि 21 सदी में तापमान 3-8 डिग्री तक बढ़ेगा वाँ तापमान बढ़ने का कारण क्या है? ग्लोबल वार्मिंग का प्रमुप कारण कारबन डायोकसाइड, मीथेन, नाइट्रिस ऑकसाइड जैसे ग्रीन हाउस कैसों का वायू मंदल में उत्सर्चन है यह ग्रीन हाउस एफेक्ट क्या है? ग्रीन हाउस एफेक्ट वर्स्तिती है जब सूर्य की उश्मा और प्रकाश प्रित्वी के वायू मंदल में रोक रखा जाता है तब प्रित्वी का तापमान बढ़ जाता है यह दैसा ही है जैसे गाड़ी में उश्मा रोक रखी गई हो अधिक कर्म दिनों में पार्किंग में खड़ी की हुई गाड़ी गर्मतर होती है यह इसलिए कि सूर्य की उश्मा और प्रकाश खिर्कियों द्वारा अंदर जा सकता है मगर बाहर नहीं आ सकता यही ग्रीन हाउस एफेक्ट प्रित्वी के साथ करता है उश्मा और प्रकाश वायू मंदल अंदर आ सकता है मगर वजा नहीं सकता है क्योंकि वायू मंडल की ग्रीन हाउस गैसे उश्मा को रोब कर रखती है नतीजा तापमान बढ़ जाता है पानी की अनेक जीवियां मर जाएंगी या जल का तापमान बढ़ जाने के कारण विलुक्त हो जाएंगी जबकी वे जो गर्म जल में बढ़ जाते हैं चाहते हैं अत्यादिक बढ़ जाएंगे शायद कोरल रीफ में अत्यादिक विसुप्त करने वाली स्थिती है जिनके ग्लोबल वामिंग के कारण मर जाने की संभावना है ग्लोबल वामिंग से एको सिस्टिम में प्राणियों के वहवार में अपरिवर्तनिय बदलाव आने की संभावना है ध्रुवियक शेत्रों में बहुत सा घन रूप में जल है तथा तापमान में बढ़त इस बर्फ को पिगला सकता है जिसके फल्सवरूप समुद्री तल बढ़ सकता है समुद्र पर बाढ़ आकर वहां के जीवन, पौधे, प्राणी तथा लोगों पर असर कर सकता है प्रित्वी का तापमान बढ़ने से बारिश की मात्रा तथा तरीका परिवर्तित हो सकता है वह जलवायू की घटनाओं को तीवर कर सकता है जैसे बार्ट, सूखा, लू चलना, आंधी, तुफान, आदी हम मदद करने के लिए क्या कर सकते हैं? वहां अनेक काम है जिनसे हम ग्लोबल वामिंग कम कर सकते हैं फॉसल इन धन को जलाकर उससे उत्पन गैसे, उद्योग तथा कृशी से होने वाले प्रदूशन को कम कर सकते हैं तथा चलने का प्रयास करो, बाइक या कार पूल कर लो क्योंकि ड्राइफ करने से आप फॉसल इन धनों को जलाकर कार्बन डै ओकसाइड का उत्पादन कर रहे हो ग्लोबल वामिंग का प्रमुप कारण है बिजली के कारण प्रदूशन बिजली से अनेक प्रकार से प्रदूशन होता है अन्य प्रदूशनों से वह बत्तर है अधिकतर मामलों में बिजली उत्पादन के लिए फौसल इन धन जलाया जाता है इसलिए बिजली का उप्योग कम करना हमेशा बहतर है और जैसे कि आपको मालूम है पेट और हरे पौधे कार्बन डाय ओक्साइड लेकर ऑक्सिजन का उत्पादन करते हैं अतह पेडों को रोपना महानकार्य है झाल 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 झाले को रहतर है